दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. देखिए, jhinga machhali खाने से क्या फ़ायदा होता है, इसमें क्या क्या चीज़ मिलता है, इस video में मैं आपको यही बताऊंगा दोस्तों। तो प्लीज़ इस video को आप आखिर तक देखिए। देखिए, अभी स्क्रीन के ऊपर यही है jhinga machhali. इसको खाने से क्या फ़ायदा होता है, चलिए मैं बताता हूँ आपको। देखिए दोस्तों, झींगा आमतौर पर लंबाई में एक इंच से लेकर तीन इंच और प्रोटीन से भरपूर होता है। झींगे के प्रत्येक 100 ग्राम सेवन से लगभग 100 कैलोरी के साथ 24 ग्राम प्रोटीन मिलता है। झींगा ज़्यादातर प्रोटीन और पानी से बना होता है और phosphorus, copper, zinc, magnesium, calcium, potassium, iron और मैंगनीज जैसे अन्य विटामिन और खनिजों में समृद्ध होता है। प्रत्येक सर्विंग में यानी कि एक बार में आप जो खाते हैं jhinga machhali, उसमें केवल 0.3 ग्राम्स वसा और 0.2 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होता है, जो इसे वजन घटाने में यानी कि वजन घटाने के आहार में एक आदर्श समावेश बनाता है। झींगा में मौजूद एक एंटीऑक्सीडेंट मुख्य रूप से कोशिक कोशिकाओं को नुकसान से बचाते हैं। jhinga machhali में औसत पारा सांद्रता अपेक्षाकृत कम होती है, जो इसे एक सुरक्षित मछली प्रोटीन स्रोत बनाता है। तो दोस्तों, jhinga machhali का फ़ायदा के बारे में आपने इस video में जाना। अगर लगता है आपको कि इसमें कुछ कमी है दोस्तों, तो आप अपने डॉक्टर से राय ले सकते हैं, लेकिन ये जानकारी आपको फ़ायदा पहुंचाने वाली है, इसमें नुकसान करने वाला कोई भी जानकारी नहीं है। तो jhinga machhali से क्या-क्या फ़ायदा होता है दोस्तों, अगर आपको ये video अच्छा लगेगा तो प्लीज़ इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। और दोस्तों, आपको अगर फ़ायदा पहुंचता है तो प्लीज़ वापस आकर के हमारे channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके दोस्तों, Sundar Bihar देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।